नमस्कार दर्शक मित्रों, हूँ जिगनेश, अगेन आवोचू सुरत.xy जह रख के जे तमने हमेशन नवी अपडेट्स आपतू रहेशने नवी महाईती आपतू रहेशने तो अभी जे नवी महाईती ने एक नवी अपडेट छे आपनी बासे जे तमने गणा वर्सोती जान अपनी साथे आजे आवेला छे महमान के जेमने हो तमने मला वीश पने अवी शे थूड़ उकन हो तमने क्यों मागिस के जेम क्यों है न क्या आपने आइस्क्रीम खवडा होनु येमने सारी रहेटे सिखवाएडू छे के जिए वाच्छ पर आइस्क्रीम पर ने तमें करी च्विकार छे तो येवा बद्दाना जानी तान आपना बद्दाना पसंद इगा एक्टर जेए छे जेमने तमें बद्दा उडखो छो अल्रेडी अपन आजे हूं तमने लाइव एमनी साथे मुलाखात करावीश ने तमारा जेपन क्वेशन नहसे ने तमें पूछी श साथे शेयर करें तो प्लीज में मराव मांगू छू आपना बद्दाना जाहिता जानी ता बॉल्यूट फिल्म एक्टर जेमने घणीबती मूवी कही दिछे अने शोल वरस्ती इंदस्ट्री मां छे अने खरेकत खुब सरस्रीते काम करी दिया छे अने आपना बद्दा फैंस चे अने बदा तमने जोई देया चेंग ए बदा तरब ती मूझ जिगनेश तमारों हार्दिक सौगत करूँ सुर्णा दुनिया मां रोशन कही रूज अने तमारा लीदे अमें प्राउड फील करिए छे के आमा घ्रिक आपने प्राउड फील थाई जे पंड़ स्वे तम मैं अख्या घ्रिवधि लैंगवेज जानो छो अने जे लैंगवेज मां तमें अएक्टर हो तो हमने तो आवड़ेट थे होड़े लिए तमें वातों करी छो को छो पर्ण हूं तमने प्राउड पुछन क्वेज पूच्छन मां आजे वातों को छो क्याम के में सूरती तो तो गुज़राती खबर शे पन तमारा अख़ा दुनिया माँ फैन्स छे तो यह पने कदास खबर नी पड़े तो तम्हें क्या लेंग्वेज माँ वात करीश हो कोच होता है तो मारा जी फैन्स लोग को जी दुनिया ना दरेक खुणा माँ छे ते लोको ने हुना आराज करवाना थे माँ तो आज हम बात करेंगे हिंदी में आप लोग के साथ में आप भी शेयर कीजिए अपने व्यूज अपने आईडियाज अपने प्रशिंस यहां पर खुद लाइव मैं आपके साथ में हूं तो आप मुझसे डारेक्ट बात कर सकते हैं आज अभी इस ही वक्त सबसे पहला तो सवाल ही आता है कि जैसे कि हम इंदी में भी बात करें और हमारे आपके जो फैंस हो काफी खूश होगे कि वो चाहते हैं कि हमें भी कुछ पता चलें और कुछ नया सिखने को में लेकि सबसे में पूछना चाहोगा सब कि पिछले 16 साल का जो आपका सब पर है कैसा मतलब बहुत माइंड ब्लॉइंग तो नहीं बुला जा सकते हैं क्यूंकि इस स्टेज पर अब मैं आज हूं तो उसके पीछे सिर्फ मेरी महनत ऊपरवाले का अशिरवाद और मेरे जो फैंस लोग जो दर्शक है उन लोग का मैं बहुत बहुत शुकृत करता हुआ चाह press पर हूं उस पर सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का हख है आप सभी हो तब मैं आच इस पर हूँ तो सूना सब में बहुत उतार चड़ा ह बहुत सारी मुसीबतों का सामना घरना पड़ा है तब जाके कोई अमीता बच्छन बनता है तो वो अपनी जगे पर किस लिए है क्यूं है वो आज मुझे पता चल रहा है डिटेल में भी बात कर सकते हैं जैसे कि मैं अभी यहां पर सूरत का नाता मेरे साथ बहुत पहले से है जैसे सुरत में मैंने करीब रा साल तक मैंने सुरत में ड्रामाज वगया किया मैंने सिर्फ मेहनत देखी है फैमिली को छोग वहां गया था यह सूचके कि मैं अपने हाप को तीन-चार मैने आट-इस दूगा उसमें अगर कुछ काम होगा तो करोंगा नहीं तो पिर महापि 20% में से 20% अगर मैं ब्लेस को समझता हूं उपर को ले काशिरबाद समझता हूं तो 80% मेरी महनत है उसमें विल्पुल सही है उसमें करीबन ऐसा समझ है कि आज मैंने 200 से उपर एड किया है 205 है हो गए मेरे अधी तक ते आप सारे एड्स मेरे देख सकते हैं पीके बैंग बैंग गबर उंगली अभी रॉंग साइड राजू करके एक मुवी आही थी गुजराती मुवी जिसमें बहुत अच्छा किरदार था मेरा नेशनल अवोर्ड विनिंग मुवी है जुडवा तू मुवी देखिये हुए आपने उसमें भी मैंने बहुत ही अच तो जो अभी बच्चे है वो चाहते है कि मैं डायरेक्ट से कुछ करूं जैसे कि अभी कोई आर्टिस्ट है तो उनको एसा लगता है कि मुझे अचानक से काम मिल जाए और मैं बिना मेहनत किये ही आगे बर सकूँ सरी एसा कितनी बार होता है कि ऐसा लगबाय चांस जी से कहा वजोध बना के लेके आया था यहां पर इसने खुद के ऐसे फिल्म का कॉं क्वखत किया था चार सामने की बातै Southeast और उसने यह बोला था कि मैं इस फिल्मों में पैसे नहींगा बलखि एसे फिल्मों में पैसे दूजगा उसने अपने कबिया तर और वह काबियत पे दो घंड खाड़ा टिक सका तब जाके आज वो रणवीर पर सकता है। अहाँ जैसे लोग जिसके ना कोई माई-बाप है जो मुंबाई मेरा चाल गफशका का जाकोorf है तौि यहामी उन्हे क्षाल मेरा पेह फॏ कीरण यह जीनमत लेकिन का कि रहुष पर मेंुबाइन शारुप थे लिए पर यह बंडे स्टेज लेके वहाँ पर गया था तो मुझे वहाँ पर स्ट्रगल की ज़रूरत नहीं पड़ी मेहनत बहुत लिए तो यह है कि वहाँ पर लोग चाहते हैं कि हमें तुरंत काम मिल जाए आज भी लोग मुझे पुछते हैं कि सब्सक्राइब भी अग्ड़ाया गत्तलि आप कोई मैं पर वहाँ अगर आपको यह द्याए कि लिदा हैं आप के महनत से अगर आपका कुछ आदिशन उनको अच्छा लगा कुछ और कुछ है सिस्पार तो कोई ना कोई जरूर आपका हात पकर शेंड़गा बिल्कुल सही है, सर हमने हमेशा आपको देखा है कि सिर्यस किर्दार आपने जादा किया जैसे कि जुर्वा में देखा है, लेकिन आपको देखने यह आप फिर भी खूशे मिलते हैं, जब आप वहाँ पे आते हैं, और हम जितने सुरत से आपके फैन से जुड़े हुए आप अब देखा है, लोग यह समझे कि यह तो सीर्यस के लिए जाना जाएगा, यह तो कॉमेडी यह है, इतना है कि मेरा इमेज वहाँ पर ऐसा बन गया है, कि अभी सिंसियर भी नहीं, अगर यह बोले कि कॉमेडी अगर कोई करेक्टर है, जिसमें अगर मुझे ऐसा ऐसा पर्ट मुझे जब भी ऑडिशन में जाता हूं, तो मुझे यह एक्सपीरियंस है, कही बार लोग बोलते हैं कि तू तो आइड की है, तो मैं आइड के लिए ऑडिशन पर आने की जरूरत नहीं है, यह लोगों का प्यार है, आप लोगों का अशिरवाद है, और यह उपर वाले का जाओ, और आपके फैंस के कुछ क्वेशन भी आने चलोगे, जैसे कि पल्लवी है, जो ने लिखा है कि प्राउट पॉर सुरत वासियों के उनको काफी फ्राउट फील हो रहा है, आपको यहां पर देखके, तो स्वीट ऑप यह प्ल्लवी ताइड के सब्लवी काफी फैंस ह जैसे कि आपना पूछने को बेकर आरे कब से आप जरुबर पूछिएगा, जैसे कि आपने का है कि रॉंग साइड राजू, इसको अवर्ट फॉंशन में भी मतलब इस फिल्म को गुजरती में है, शायद मेरे कहल से एक-दो गिनी चनली फिल्म है, जिसमें से ये फिल्म ऐ जिसको नेशनल ओवर मिला है, इस अवर्ट इस बिग अचिवमेंट एक आप अप्रिशेट कर सकते हैं कि आपका जो फिटनेस है, फिटनेस लेवर जो काफी अच्छा फिटनेस है तो उसके लिए क्या करते हैं? मैं चाहता था कि आपने इक्वेशन क्यों नहीं पूछा, मेरे दोस्तों को मैं बता देना चाहता हूं कि मैं आपने शाहिद नाम सुना होगा, आइट ओफ लिविंग, जिसके प्रनेता है श्री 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 लविशन कर दिए, मैं उनको फॉलो करता हूं, उनके पासे काफ योगा, व्यायाम करने से आप अपनी बोडी को जैसे चाहो वैसे मोल्ड कर सकते हो, वह एक्टिंग में भी बहुत रिलेट करता है इस चीज को क्यों, मेडिटीशन करने से, प्रारायन योगा करने से, ये टेक्निक करने से क्या हो रहा है कि आपका मैंड जो नेगेटिव च चीजों के लिए, तो आप क्या करते हो कि वो सारी चीजे अच्छे से कर पाते हो 100% दे के हैं, क्योंकि क्या होता है कई बार हम ऑडिशन तो देते हैं, लेकिन ऑडिशन में 100% दे नहीं पाते हैं, क्योंकि हमें कहीं जाना होता है, कुछ माइन में कुछ प्रोब्लम चाल रह होता है audition में आपका 100% रहना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप audition में 100% नहीं रहोगे तो आप अपना criteria नहीं बता पाऊगे कि आप क्या कर सकते हो आप सिर्फ dialogue की criteria में रह जाओगे जब आप audition देते हो तो आपको वो criteria छोड़के कुछ हटके आपको उस character में जाना है और फिर आपको करना है और जितना important आपके acting है जितना आपका expression है उतना ही है आपके active कितना हो और यह सारी चीजे fitness से ही आती है और मैं यह चाहता हूं कि fitness से बार ही नहीं होनी चाहिए अंदरूनी जैसे कि आप रोज साबून से नहाते हो अपना body साफ करते हो दो दिन अगर नहीं नहीं करो तो कितना घंदा हो जाएगा तो उसी तरह हमारे माइंड के अंदर जो कच्रा भरा पड़ा है जैसे कि उसने मुझे बोल लिया उसकी negativity इसकी negativity कि तरह सारा कच्रा हम रोज डालते रहते हैं उस कच्रे को साफ करने के लिए हमारे पास market में कुई भी साबून नहीं है बिल्कुल सही है उसको साफ करने के लिए हमारे पास सिर् वर्वान हमें लिए है वह है सांस ब्रीथ तुर ब्रीथ यू कैंडल यूर माइंड यूर माइंड सो मेरे हिसाब से यह सब को करना चाहिए मैं यहां से प्रमोट नहीं कर रहा हूं बट यह मैंने experience किया हुआ है मैंने खुद यह चीज को notice किया हुआ है ताकि आप लोग इस इंडस्ट्री में जैसे बड़े-बड़े डायलोग याद रखने रहते हैं कई बार होता है कि मैं audition में वैसे कोई character कुछ इतना बड़ा नहीं होता है लेकिन audition आप को लंभी script देते है क्यों कि आपका talent उसी में दिखता है तब यह बहुत जरूरी होता है इस माधियम से सुरह टेक्सवाइज से की प्लीज डू दिस शाहिद आपको इसमें कुछ पर सेंसर और हम जब भी आपको देखते हैं मतलब जब आपकी पीक से तो आप हमेशाद शाइन होते हो हमेशाद चमबते रहते हो तो इसका राज आप सब लोग जान चुगे और था तो आप 12 हार से भी जाद आप ले जाते हों तो तब यह शाइनी रहना जरूरी होता है चेहरे पर जो एक्टिवनेस से हमेशा बरकरा रहना जरूरी होता है तो इसके लिए कापी चीज़े हेल्फूल हो सकती है क्यूंकि हमारा कैमरा में सिर्फ फेस ही दिखता है यहां पर अगर एक च्छोटा सा पिंपल भी यहां तो आपके सामने होता है यही ओड़ियन्स है अपका स्टेज करते हो तक तो बहुत सारी ओडियंस सामने बैठी होती है सबको एंड तक जो भी होता है जो बैठी होता है उनको भी दिखाना होता है तो थोड़ा ब्रॉडर लेवल पर आपको करना रहता है सारी चीजे तो आपको वो सारी चीजे लोगों को बताने के लिए आपको सटल चीजों में जाना पड़ेगा स्टेज का लेवल आप पकड़ के चलोगे तो नहीं आपने यह फिटनेस के बारे में जो भी हमारे उबरते कलाका रहें जो भी फ्रेंड्स जो आपको देख रहें अभी उनके दिल में भी थोड़ा एक क्वेशन तो हो गई कि हां इस तरीके से शाहिन हम कैसे बन सकते या फिर हम लोगों को चांस है निवह पर जाता है या फिर आप अपना टैलेंट अपनी महनत दिखा के आगे जा सकते हम आपके सवाल में यह आपका जवाब है Ichtaly क्या है कि हम यह सूच के ही अतक जाते है कि हमारा कोई माई बाप नहीं है शारुक खनाए अगर यह तो ऑज यहां पर नहीं होते बिल्कूल सही है या आप सबको पता है माईय अभी नगने कहते हैं क्यों सबके है आप तीन चीजों में फास जाते हो या तो आप दारुकी इलत में पर जात हो या लड़की इस तूसरी चीज बएस तूसे की कि निंदा करने में लग जाते हैं क्या बोलते हैं उसको इंग्लिश में हो निंदा जो आप लोगों की करने लग जाते हो यह सारी चीज़े आपके अंदर नेगेटिविटी प्रिड्यूस करती है और उसके बाद आपका डाउनफॉल शुरू होने रगता है चाहे कुछ भी हो जाए पॉजिटिवनेस के साथ में हंड्रेट परसंट पस इसी चीज़ को करेंगे कई लोग क्या करते हैं कि वहाँ पर एक्टिंग करने के लिए आते हैं पर चलो यार एक्टिंग तो नहीं होपा रहरी है एक काम करते हैं साइड में ये शुरू करते हैं अपने प्रदान ने दिया तो आप आपक्टिंग करू तो या तो वें में क्या होता है अब कोई चीज करना चाते हो जाते हैं तो हón्डट घंडेर्ली करो यहाँ में से कुछ मेहनों के बाद कुछ दिनों के बाद हो जाते और जो नेगेटिविटी और भी दूसरे जो बच्चे हैं जो आटिस्स ने फेला देटे भाई कुछ नहीं होता है वहाँ पर जाके मैं इतने दिन वहाँ पर रूखा लेकिन आप एहतल सर से पूछ सकते हो के और इन्हो मुंजी सर्वाइयर कैसे करूं निए कैसे किया है पर निकल गंगा है कि ने रखने ंद पर न खुल करने की इसे बात है कि कि तीन चीजों में फसना नहीं है एक दूर लड़की में दूसरी एसा कोई वेसं जो भी लट है आपको उसमें और दिसरी चीजे एसा कि आप अपना फोकस डायवर्ट ना करें किसी और चीजों के लिए तो प्लीज ध्यान रखना क्योंकि काफी इंपोर्टन चीजे इन्होंने अपने साथ शेयर किये एसे एक आपकी फ्रेंड जो जिनका मैसेज है श्रदा श्याह और यह सिंपल सा सवार कूछ रहे है जो काफी फैंस आपको देख रहे हैं उनके दिल में भी चल रहा है श्याद मेरे मेरे मन में भी वही है कि मैं आपको पूछू ले तब क्या है कि मैं अभी आपको बताओं कि यह फिल्म कर रहा हं और फिर वो क्या है जनरली फिल्मों क siendo कängt इसा होता है और। यह ब्ल्य कई बार नहीं भी होता है यह सब होता है सब लोग जानते ही होंगे उसी सीरियल के साथ में हमारा एक दूसरा सीरियल शुरू हो रहा है मेरी हानेकारक डीवी इस अ कॉमेडी शो और एंड टीवी का शो है रात को दस बजे आने वाला है अभी उसका प्रोमो भी शुरू हो गया आप देख सकते हो मुझे उस सीरियल में अगर इतल सर के दर डेफिनेटल इतना अजबर दस रखा है मेरी आणेकारक डीवी इसमें आपका क्यारेक्टर क्या होगा यह है हमारे कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं बट आज आएगा तो आप खुदी देख लीजिए का रात को दस बजे आई हैं हम जरू देखे लिए और उसको सबको बताएगे कि देखिए सर अभी यह हमारा प्राउड है जो मतलब सूरत से गए हुए है और इनोंने मतलब सब दुनिया को हसाने का यह कॉंट्रेक लिया हुए है और वो भी एस ट्रॉपिक पर लेखे मेरी हानिकारक विपी जो सब लोग डरते ही है तो यह सुमके लोगों को है मतलब एक चेरे पर हसी आ जाए है जाए जाए जब आप यहां से घरत हैं सूरत से सूरत में पहले जब किसी के साथ में करना चाहता हूं बट मुंबई का अपना एक माहल है सूरत का आपना माहल है सूरत काफी अच्छे प्लेज हो रहे हैं आज कल मतलब सूरत मुनिसिपर कॉर्परेशन जो सपर्धा करें वो बड़ के किसी कोल में मेरे क्याँ से नहीं हो रही है तो इस अग अगर किसी को अक्टर की जरूरत है तो सूरत से पहले प्रिफर करेगा विल्कुल सही है सब बिग दिंफ फॉर दूरत अ आई रियरली अप्रिशियेट अप्रिशेट अल्ड अधर्स फंसूरत की आज सूरत में ऐसे एक्टर है जो वहां के बंबे के अक्टरों को मुंबई आपके अठीक है इसमें सबसे जो कठीन समय होता है वो कौन साता है जैसे मतलब हम शब्द यूस नहीं करना चाहते है और नहीं सर करना चाहते है श्ट्रगल तो अलग हो गया है लेकिन जो कठीन हम बोल सकते है सबसे क्रिटिकल कंडिशन होते हैं कि यह साल मेरे लिए बहुत खराब रहा है जुसरा साल आने वड़ा साल अच्छा था तो ऐसे सबसे जादा जो कठीन समय था हो कौन सा था तो बेरी प्रेंग ऐसा कोई समय मेरे सात रहा नहीं आठ साल में मैंने सिर्फ काम किया है एक एक मुझे पता है फेबूरी 2015 ऐसा मन्थ छीसमें मैंने मैंसे उसमें पांच एड एक साथ में की थी सीरियल में कांकि यही फिन्म में कांकिया एक एक मंथ है मैंने 36 गंटा एक साथ लगातार काम किया तो मैंने रात को फिर सीरियल का शूट किया उसके दूसरे दिन मैंने फिल्म का शूट किया फिल्म सिपी में इसके लिए भी मैं आपको बताना चाहूंगा उसके लिए एक ही वाड़ है वह है मेडिटेशन दू मेडिटेशन जहां पर भी आप जाओ सीख लो उसे अच्छे से सीख लो आट ऑफ लिविंग में भी सिखाते हैं प्लीज सीख लीजे उसे और करते जाईए उसका अनुद्व आपको खुद हो जाएगा मेडिटेशन जैसे कि हम फिटनेस की बात करते तो सब्सक्राइब काफी अच्छी चीजे बताई हमें कि मेडिटेशन चरूरी है अगर 36 घंट है मतलब 36 हर्स कंटिन्यू काम कर रहें फिर वह उनके चेरव इतना और हम लोग क्या सोचते कि हाँ मैंने मुंबई गया दो दिन सब्सक्राइब करना पड़ता है मेडिटेशन करना पड़ता है और फोकस डाइवर्ट नहीं करना पड़ता यह सारी चीजे होगी तब जाके आप हैतल पुनी वाला बन सकते हो लेकिन सब्सक्राइब आप हैऐतल पुनी वाला बनने कि ज़रूरत नहीं है आपको आप जो हो इन रे पड़ता है यह थन पुनी वरावन में षा जिए Let drauf on लेकिन बताएगा कौन कि हमारा आज का जो यहां का मोटीव है सुरत डॉट एक्सवाइज में जब हम यह बैठे तो इस तरीके से जो स्टार है हमारे सुरत के जो सेलिब्रीटीज है जो बहार इतना सारा नाम कमा रहे या फिर वर्ल्ड में अपना नाम रोशन कर रहे सुरत का हिए तो बुजरत को प्रोमोट करते हैं इनको फिल होता है क्वेद्न काफी बहर अइसे जो स्टार पर शर्मतॉ sucking हमारी आप ने मन बुच्राट में' जैसे के सबसे essent दूब होता है हमारे घुछ के विदिजे शर ब कि मेरा फ्रेंड सूरत से इतना अच्छा काम कर रहा है लेकिन सूरत में कोई नहीं चानता है तो आपको भी बैट फिल होता है तो प्लीज ए सारी चीछे देखे और जो अभी चल रहा है जैसे कि सर ने हमारे से कापी आच्छे बाते शेयर किये इसके लावा सर हम जाना आपने ऐस्क्रीम खाना तो सिहाने जामारे से ऑलमोस्ट जीगनीश अलमोस्ट सारी एड्य मैंने कर चुका हूं कर दो लिपर कंपिल सउरी आंप इसा होता है कि हम लोगों की लिए कोई क्रेंटर आ तके समझ लो कि एक आड हमने ब्रेंड आगर हम उसका ब्रेंड में बनता तो मैं दूसरे कोई competitive brand नहीं कर सकता है, इस competition level पर यह होता है, बट मैं हमेशा इस बात को सुचता हूँ कि इतनी सारी add करने के बाद अभी यह add एक रहे गई है, यह एक रहे गई है, हमेशा मेरे मन में रहता है, तभी जाके हम एक और forward step करता है, और कुछ अलग करने की, अगर समझ लो, ice cream के बाद इसके इन सारी चुचों के बाद, अगर आप करना चाहोगे, अभी just, तो कौन से add करना चाहोगे, कौन से यसी product होगी sir, कि जिस पे आप मतलब तूरंध हाँ, हाँ, मुझे यह करना है, नहीं नहीं, देखो product का criteria मैंने कभी नहीं बना है, मैंने यह criteria बन मुझे जैसे हमारे सुखडिया जो है, जिसने मुझे यहाँ पर आज बुड़ा है, मैं पहले बहुत बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ, I'm really sorry, मैं उनके बारे में कुछ बता नहीं पाया आपको, but she is such a wonderful lady, उसने मुझे आज यहाँ पर invite कि अपनी channel में, उन्होंन चाहूंगा इस बात को लेके, दूसरी यह बात है कि मैं हमेशा हम दोनों का अरस परस correspondent रहा है, जब भी कुछ ऐसी event होती है, कुछ कहीं पर जैसे समझो कि मुझे कहीं पर जाना होता है कि कोई inauguration है, कोई अपनी shop का inauguration करना चाहता है, कोई बोलता है कि मुझे वह actor लाके दो तो यह बोलती है कि नहीं सर, हमारी सूरत की शान है, हेतल की वाला, प्रीज देखे जरा उनको, एक बार उनका profile देखने के बार लोग भी बोलते हैं, नहीं नहीं इनको बुलाईए, तो कैसे भी करके मेरी availability चेक करके है, कैसे भी करके मेरी जो mentor है, जो मेरी जिसको मैंने यह सारा कुछ सौपा हुआ है, वो उनसे बातचीत करके कैसे भी करके date set कर देती है, so I really appreciate always कि यामीनी हमेशा मेरी जो assistant है, उससे बात करके उसका दिमाग खा जाती है, तो वो हमेशा मुझे बोलती है, यामीनी प्लीज क्या है, मैंने गोला है मेरी दोस्त है, अब प्लीज उसक आप लोग मेरी लिए परसनल हो, इसलिए मैं परसनल बात आपसे शेर कर सकता हूं, तो हमेशा मैं यह appreciate करता रहूंगा, आगे भी मैं उसके सब बहुत काम करना चाहता हूं, let's see, hope for the best, आप लोग भी बताईए, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं मेरी shop का इनेगरेशन कर हो, वो हमें आप से मिलाने में कामियाब रह पाएगी, क्योंकि हम देखो, हम आज वैसा मैं बोल सकता हूं कि आज celebrity लोग बोलते हैं मुझे, तो मैं कई पर भी जाता हूं, तो लोग अपनी photo कीचवाते हैं, कई बार autograph लेते हैं, यामीनी एक ऐसा माध्यम है, उसके जिसे ल इसी को अगर आप बुलाना चाहते हो, या मेरे जैसे celebrity को बुलाना चाहते हो, तो आप ऐसे लोगों के थूज़ाएं, जो सच में काम करना चाहते हैं, इसमें इंका कोई फाइदा नहीं होता है, इसमें इंका कोई अपना स्वार्थ नहीं होता है, बस ये निस्वार्थ भा अपने आपने चीज़े बोलना चाहिए इसमें आपका तो कुछ है नहीं यहाँ पड़ा स्वाहण कि उनको पता है कि अगर मेरे साथ है तो हम मतलब आगे बढ़ने और कुछ अलग करने ही वाले तो सर्क्रेट उनको तो जाता है बिल्कुल इसलिए मैंने बीच में बात को टोकते हुए काटते हुए मैंने पहले उनको नाम लिया मैं दिल से मानता हुए और काफी महनत कर दे मैं इसका रिजर्ट आप देखी रहे हैं सर एक क्वेशन मेरे दिमाग में आया था कि सबसे पहला जो एक शॉट होता है सबसे पहला जो सीन होता है जो 30 सेकेंड होते किसी भी आर्टिस्ट के लिए वह काफी मतलब नर्वस कर जाता है तो आपके साथ में पहला सीन कुन सा था जो फर्स्ट आपको कैमेर को पहली बारा फैस कर दो मेरी मेरी सबसे बड़ी फिल्म जो ओ माई गॉड थी उसमें मेरा सबसे वर्स्ट टफेस्ट शॉट जो था वो यह था कि मुझे उन्होंने वैसे तो क्या है कि हमें अगर स्क्रिप्ट दे जाते हैं तो ज्यादा टेंशन नहीं होती है उस टाइम पे ऐसा था माहौल कि हमें एबी नीज देली ऑफिस में ले जा गए थे वहाँ पर उनके पास प्रिप्लिक रहे थे पहां पर पर दूर्पर वो लिख रहे थे पर दोंगे अब विख्यू जो डिरेक्टर है इस फिल्म के वह नहीं मुझे बोला कि हे तर अब पर स्क्रिप्त आए नहीं कॉड डोड़ लोगे दियन के दिया हैं इम हमंहे ब्ली Clinic में बलहmers हöt को हुआ थें यसजह अर देखने फिल्म में कभी उन्हें सारी लुख्यों की डायलोग काड़ दिये, उसने सिफ मेरा डायलोग रहा है, जब भी मैं आता हूँ, मैं अकेला ही हूँ, उसमें बीच में एक लड़की आती है, लेकिन थोड़ा सा आके वो चली जाती है, सो कहने का मतलब यह है कि मैं प्रिपेर रहता हूं हर चीज के लिए, उस टाइंप पर मुझे सबसे ज्यादा प्रब्लम हुई थी क्योंकि उन्हें ने तुनन स्क्रिप्ट दी ती और तुनन हमें जाके बोल ला था, बट ऐसे भी होता है, आप कंपेर नहीं कर सकता हो, इंप् प्रेजेंट माइंड रहता है, आप का माइंड खाली रहता है, तभी आप दूसरी चीज हो, और देखना आप भी हमेशा अला ट्रेनर क्या पता है कि इसको कहा कि कुन सी उपर्चनिटी में जाए और एक चांस में जाए आपको आगे बढ़ने का, आपको हमेशा रेडी रह है कि बस मेरे पास कभी भी उपर्चनिटी है कि मैं ग्राप कर रहा है, तो उसके लिए मैं रेडी हमेशा रहता हूँ, जब भी कोई बोलता है, मैं कभी किसी चीज को नहीं बोलता हूँ, और हम ego में ही ego में जैसे समझ लो कि अगर यामी नी पहली बार मुझ से फोन पे बात करने के टाइम पर हम यह सूच लेते हैं, उसके बार में धारना बना लेते हैं, इमेज बनाने के ज़रूरी नहीं है, उससे मिलो, जानो, पहचानो, हर इंसान बहुत अच्छा होता है, हर इंसान, मैं आज आपसे भी पहली बार मिला, मुझे आपसे मिलके बहुत अच्छा कभी जाया go you आपी बारे जो फैंसाज तर ही बना लेते हैं यतने बड़े बड़े रिवारट्रेकित क्या इस तरीके से हो गए नॉर्मल हो गए या फिर हमारे इसे बात करेगा नहीं करेगे काफी टेंशिंग हो टाया काफी बारे में काफी भार नेगिधिव कई भी लोगों के दिमाद कोट एक है कि यह कंद creation करना चाहिए कि कही बार कि यह निग क्या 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 प्रहक्व कि लोग क्यों दोसी detect करते हैं इसलीव inf dur नहीं हैं कि सेलीपिरिटी लोग को सामना फेस नहीं कि जो पुरिए करता है हर बार लोग मिलते हैं हमें, तो हर बार लोग हमें क्या बोलते हैं, हर बार लोग मुझे क्या बोलते हैं, सर मुझे भी करना है, पार्टी में कहीं गए है, कौन सा मावल है, क्या मावल है, बस लोग शुरू हो जाते हैं, इसी वज़े से सेलिबर्टी लोग भागते हैं, वो तो ओडिएंस के साथ में ज्यादा इंटरेक्ट नहीं कर पाथे हैं, आप अगर नेचरल रहो हुआ, तो कोई पर बचल साथ के सामने खडा था, मैं बिलकुल नेचरल था, उनके सामने खडा रहें बात किया मैं उनसे, मैंने उनके पास बिलकुल एक पीप बार ऐसा नहीं बो स्टेज पर आप काम करें कौन से लेवल पर देख रहें यह बहुत इंपोर्टन है आज इसलिए सेलिब्रीटी लोग ना लोगों से भागते हैं कहीं पर भी अगर समझ लोग की एक हस्बंड वाइफ खड़ा है उसका बच्चा आया अरे मेरा बिटा तो यह करता है अरे आप इसलिए सेलिब्रीटी लोग क्यों भागते हैं इसलिए बास्ते लोगों के पास काम मत वागए जो बैठा है काम देने वाला वो कोई और है उसके पास काम वागए अगर आप समझदार है तो समझ जाए है लेकिन अ मैं यही चीजे सेर करना चाहोगा सारे फैंस जो अभी द आर्टिस की गलती निकालते हैं लेकिन कभी उनके बार में यहीं सोचते हैं कि उन्होंने शायद पिछले 12 हर्स से कांटीनू शूटे रहे हैं इरिटेट हो चुके हो गए या फिर समय कुछ होता है कभी उनका कुछ परसनल लाइफ होती है तो हम हमेशा चाहते है कि हमारे सा जाता हूं तो यह चीठिया होती है तो प्लीज ऐसा बिल्कुल ना करे और यह आपको हमेशा प्यार करते रहें प्यार बारा क्वेशन आपको आया हुआ है कि इसा पूछा है कि जब आप अमिद जी के साथ में शूट कर रहे थे उनके साथ में जो आपने एड की है तो उनक बहुत ही सुंदर जैसे जीतना सुंदर क्वेश्चन है इतना ही सुंदर एक्सपिरियंस भी है ज्यादा टाइम नहीं इस चोटी सी एक लाइन में मैं बताना चाहूंगा कि मैं बच्चन साथ के साथ जब शूट करना तब बच्चन साथ मुझे इतना कमफर्ट फिल कराते कि मैं बहुत सरी चीज़ें उनसे जीखा एक तो लोग कैसे कंफर्ट रखते हैं लोगों से ज्यादा अपने साथ में काम करने वेले एक्टर को कैसे प्रट रखते हैं ये मैं उन्हें सीखा हूं कि डाउन टूर्थ है कि मतलब वो सेट पर उंची आवज पर बात ही नहीं करता है जब कि उसका कद इतना बड़ा है रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट छोटे से छोटे बंदे से भी तरह प्यार से रिस्पेक्ट से बात करता है यह मैं उन से सब्सक्राइब करने बड़ा है कि उनके अंदर की वो सामने वाले बंदे को मतलब भागवान का दर्जा दे ने देते हैं कि चोथा है उनका टाइम शिद्यूल है उनको जो टाइम बुला गया है वो टाइम पे वो आते हैं अपना काम पूरी निश्ठा के साथ करते हैं ऐसा नहीं कि उनको बोला गया है कि सुबह दस बज़े आएंगे शांग को पांच बज़े जाएंगे तो यह दस से पांच का टाइम आपका है उसमें वह अंदर वैनेदे में भी जाके बैठेंगे कहीं एसी में जाके नो नो क्सीन खतमना अंदा वह अपनी वैनिट में नहीं जाते हैं वहीं पर 5 लाग के उसके उपर देघते हि Kindern्तों आइवे शाप शरा यह जो आपके सिछेना करने कशिच करता हूं आज भी इसलिए लोग जोς लिए अलग नजारे से दिखते हैं मेरे काम को सठते हैं आप जैसे leurs लोग मेरे काम को सरात है इस बात का उपर वाले से हमेशा प्यादा करें तैंक यू सो मच और यह तो बात थी कि आपने अमीजी के साथ में जो आपका एक्सप्रियेंस रहा आपने शेयर की लेकिन इसके लाव आपने काफे आर्टिस्ट जो है एक्टर है उनके साथ में भी काम हमारे जैसे ही है तो यह समझ अगर हमने उसको किसी क्राइटेरिय में डाल दिया कि यह तो उनके सामने एक्टिंग ही नहीं कर पाएंगे यह होता है एक्टर को सिर्फ अपने काम से काम रखना पड़ेगा उस तैंपे जब हम काम करें उसके बाद में फिर आप उनसे बात कर कर सकते हैं उसे हाई हरो कर सकते हो करते हैं ऐसा नहीं है वो सभी लोगों से बात करते हैं फोटो घीचवाते हैं बहुत ही जिन्यून होते हैं बहुत ही नैचरल होते हैं सिर्फ आपने अपना क्राइटेरिया चेंच कर लिया है उनके लिए इसी वज़े से शायद नहीं से आपको ऐसे लगते हुए चैनल यह तो बहुत बहुता है और यह तो बहुत कई लोग भोते हैं कि अज़ता है यह नहीं जिन्यून रहा है बहुत उच्छा बन्ध है बढ़ा को इसलिए को कर रहे है तो वह अपने अपने लेवल पर जो लुकर रहे है आप अनकर पैना और आर्टिस्ट होते ही अच्छे हैं लेकिन कुछ गल्दी है हमारी भी हो सकती जैसे पहलेशन और इसे के संदीप जो है आपके फैंसे उनका कहना यह के सर अगर आप से हर रोज तो नहीं आ सकता है लेकिन हम ऐसी कुछ करेंगी कि जिसमें हम साथ में मिलके ऐसा कुछ वर्क्शॉप करें एक अच्छी सी चीज सिखें जो मेरा एक्सपीरियंस है वह मैं आपको सिखा सकूँ तो यह दिखते हैं कैसे प्लानिंग करी रहा है ऐसे आर्टिस्ट हैं के हमारे आर्टिस्ट टैलेंटेट लोगे हमसे मिले और हमारे साथ कुछ उनका एक्सपीरियंस शेयर करें और एक हिना करके हैं उन्होंने एक अच्छी बात की जो मेरे को भुशना थी है तो वह यह था कि आपका कोई फेवरेट डायलोग अब तक का कोई फेवरेट डायलोग है अगर आप सुनोगे तो यह बोलोगे कि क्या बात है आज सामने आगे हम सुने के नहीं देखेंगे और सुने के पिसाथ है ऐसा है कि आपने फिल्म देखी होगी वैनस दे में यह नसीर दिन शाह और अपने अनुपम खैर साहब लास में जो पुरा चंड लास में बोलते अगर आप लोग की इजाज़त हो तो मैं वह सुना सकता है राइट डेफिनेटले हम सब के जाएंगे कि मैं इवराहिम खां हुर्षिद लाला मोहमत जाहिर और इखला केमत कुछ बचाना नहीं मारना चाहता है और इंट्रेट अब आप लोग मेरा यह काम पुरा करेंगे आज अभी मैं कुछ समझा नहीं आपके घर में कौकर्स आता है तो आप क्या करते राटों साब आप उस मैं वह हूँ जो आज बस और ट्रेन में चर्णने से डर्ता है मैं वह हूँ जो काम पर जाता है तो सकी बीवी को लगता है जंग पे जा आ पता नहीं लोटे गाया है नहीं हर दू घंटे बाद फून करते हैं कि चाई पीगी नहीं खाना गाया कि नहीं दर असल बूज यह कि मैं जिन्दा हुई या नहीं मैं वह हूँ जो कभी बरसात में पस्ता है कभी ब्लास्त में मैं वह हूँ जो किसी के आप में तत्सवित देखके शक करता है और मैं वह भी हूँ जो आजकर दारी बढ़ा रहे और टूपी पहले से लिए बिजनेस के लिए दुकान खरीता है तो सोचता है दुकान का नाम क्या रखता है कहीं दंगे में मेरा नाम देखके मेरी दुकान जा दें जलाक किसे का भी हो बेवजा मर्ता मैं ही हूँ भीड तो देखिए हुई नापने भीड में से कोई एक शटल चुन नीजिए मैं वह हूँ कि आइंग जस्ट दस्टूपिट कॉमन में वांटे प्ली इस हाऊस अजजना कि इस चॉपिट कॉमन कैसे जाग गया तो तक्लीफ हो रही है जिन्दवी पर गुर्गुट कर मते रहना चीए तो मुझे और यह अचानक नहीं हो है यह समझ लेकि टाइन नहीं मिला रोजी रोटी के चक्कर में यह काम जराजा निगलेक्ट हो गया लेकिन दे रहा है दुरुस्ता है वह बाकी का एक कोक्रुष भी आज ही मरेगा यह चारी कि और भी तो थे मैंने लोट्रे नहीं करें इंचारो का कल और इब्राहिम खांजे से लोग ही मारेंगे उन्हें पिछली बार ट्रेंग में मारा था इस बार कहीं और मारेंगे और तब तक मारते रहेंगे जब तक हम इनको जवाब देना नहीं सिकेंगे तुम हो क्या है मतलब हिंदू मुसल्मान मेरे मजहब का इससे कुछ लेना देना नहीं है मैंने कहाना I'm just the stupid common man stupid common man right तुम्हें डर लग रहा है फकड़े जाने का माले जाने का शाहिद भी स्पेसिफिक हाया ना हाँ तो फिर ये डर याद रखना और ये मत सोचना के तुम्हाम आदमी का जंदा दिखा कर बच जाओ तुम जो साबेक मैं साबेक कुछ मैं सिर्फ आपको याद दिलाना चाहता हूं कि लोगों में घुस्सा बहुत है उन्हें आजमाना बंद कीजिए कि विए रेजिलियंट भाई फोर्स नोट पाई चॉइस आपको बेबस करने में मुझे सिर्फ चार अपते लगें आपको क्या लगता है जो लोगों में मारते हो हमसे ज्यादा इंटिलियंट है इंटरनेट पर बॉम टाइप करके सर्च मार जिए 352 साइट मिलेंगे बॉम कैसे बनाए जाता है क्या का इक्विप्मेंट इस्तमल होता है सारा इंफॉर्मिशन आसानी से सब्सक्राइब में आप जानते हैं कि कपड़े दोने का साबून तक एक पोटेंशल बॉम होता है मुझे लगता है कि कॉमन मेंन के लिए इससे ज्यादा इस पूर प्रोड़क्त आज तब नहीं बना है गलती हमारी हम लोग बहुत जल्दी यूस्ट हो जाते हैं एक ऐसा हादसा होता है तो चैनल बदल बदल के सारा माजरा देख लिए एसमेस किया फोन किया शुक्र मनाएं कि हम लोग बज गया और फिर हम उस सिच्वेशन से लड़ने के लिए उसके साथ एग्जेश्ट करना शुरू कर देते हैं पर हमारी मजबूरी है ना हमें घर चलाना होता है साहब इसलिए हम सरकार चुंके हैं कि वो मुल्क चला है आप लोग सरकार पुलिस पॉस इंटलिजिंस सक्षम इस तरह के पेस्ट कंट्रोल के लिए लेकिन आप लोग कर नहीं रहें सिर्फ शेह दिया रहें है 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 वायर नोट कीपिंग डाम इंदब पाथ एक आदमी उन्हें घार है या नहीं उसको साबित करने के लिए आपको डस साल लग जाते हैं आपको नहीं लगता कि ये आपकी काबिलेट पर सफाल है ये सालन नाटक बंध होना चाहिए इस होल ब्लड़ी सिस्टम इस प्रॉड अगर आप जैसे लोगिन किडों का सफाय नहीं किया तो हमें जाड़ उटने लेकिन कैसे हमरी सिविलाइज इस सुसाइटी का बैलेंस बिगड़ी आएगा लेकिन क्या करें राट और साब मुझे यकीन है कि जो ट्रेन ब्लास्ट होगे वो सिर्फ एक ट्रूश्टी विटी नहीं थी वह बहुत बाड़ा सवाल था और वो सवाल यह था कि हम तो तुम्हीं इसी तरह मारेंगे तुम क्या करो यस ते आस्क तट्सिस क्वेश्टिन ऑन फ्राइड़े एडिविविविविव सब्सक्राइब करेंगे तुम्हारी यह होमेड एड्सौट टेस्ट अली फिलोसोफी गलत है इस तरीका नहीं हां मैं जालता हूं लेकिन आज मैं तरीकी के बारे में नहीं नतिची के बारे में सुच रहा हूं क्यों मुझे उस दिन का इंदजार करना चाहिए था जब मेरा अपना कोई बेवजाइस तरह की जलील मौत मरें ता मेरा एक अदमा को जायज मरूगा हादा नहीं है तो सुन्ये मेरा अपना कोई था स्ट्रेंग लिए सिक्कीस साल का था नाम नहीं जानते हैं वसके अगर रोस मिलता था फस्क्रास पर पाटक पी लटक के हैं मुस्कुरा के हाद के हेलो के था था मैं भी उसको जवाब में हेलो के था से बहुत सारे लोग ते जो दूसरे को नाम से नहीं जानते थे सिर्फ हैलो से जानते थे हाद से से एक रोस पहले उसने मुस्कुरा कर अपनी एंगेजमेंट प्रीन दिखाई ते मुझे अगले रोज मेरी ट्रेंग में सोगे मैं बज गया हूं नहीं बच पाई तो सिवार जब ट्रेन में गया तो मेरी जान पर चंता कोई नहीं था सब नहीं चेहरे थे अच्छा तो यह सब्सक्राइब पुराने चेहरों के लिए नहीं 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 इतना भी इमोशनल या सेंटिमेंटल नहीं हूं है आई अलवेज नियू वाट लॉस इस अपनों को मरते हुए देखा है मैंने लेकिन साब यह एक सब्सक्राइब नहीं है कोई मादर पाड़ने लेकिन कोई मादर चोट बटन दबा कर मेरे लिए यह फैसला नहीं करेगा कि मुझे कम मरना है उन्ह मैं फक्र है बयानवे पे तरानवे पे दोहजार चे पे गुचराथ मुंबई डिल्ली माले गाउं पे मुझे फक्र है खुट पे कि मैं ऐसे लोगों को मार रहा हूं मैं कोई मसिया नहीं मुराठोग साथ और यह मैं किसी के लिए नहीं कर रहा हूं सिर्फ अपने लिए कर रहा हूं मैं चाहता हूं कि मेरा बिटा चप्पिकर से बाहर निकले बेखौग में कहीं भी कभी भी ट्रेन में बस में कहीं भी कि तुम इसमज नहीं पारूं कि मेरे रिजन्स और मेरे डिमांड अजीब सी है न शायद डी स्पैसिफिक हाया ना वो लोग मेरे जैसे 200 को मारे तो ठीक है और मैं उन जैसे सिर्फ 4 को मारो तो यह अजीब से है करले है कि घार आति ठीक है आम आदमी से यहीं उंभीत की जाती है कि आम सब형ना की secondly आप मुझसे डर भी ले दे मुझे सीरेसली भी ले रहे दे जब मैंने आपको बता दिया कि मैं काम आद्मी हूं तो आपके आफस मैं चलक एक सब्सक्राइब करता है कि यह मेरा आखरी कॉल होगा नहीं अब से ठीक दस मिनिट बाद नियना रॉय अपने कैमना में दे साथ वाहम होचने वाली है अब मुझे न्यूस पर यह कंफॉर्म रिपोर्ट चाहिए कि इसा होता है तो आपको फोरन फोन करके बता दूंगा सारे बोंस का है और अगर ऐसा नहीं होता है तो आपके जिनमें नहीं अब जाए तो आपके जाए तो आपके जाए तो आपके जाए जाए यह जाए पहली बार में इसा लाइव देखा के नहीं इतना पाउर्फूल होता है एक तो अब सब्सक्राइब जाए तो आपके जाए तो आपके जाए तो पॉलना चाहा कि चिनों ने यह सारी शिजे पूची और आपने हमरे साथ शेयर गी इसके लिए था यह होता है पावर हम कहते हैं कि आर्ट इस एक्टिंग क्या होती है मैं भी कर लूगा भाई नहीं कर पाऊगे देखो उसको कुछ चिजे वह रहती है जो टैलेंट होता है न हो इन बीदी होता है सिर्फ आपको उसको निखाने की ज़रत पड़ती है थैंक यू सर पॉलिश क लेकिन इसके रावा ज़र में आपको कुछ चीजे इसा पूछना चाहोगा कि सबसे बेस्ट आपको सुरत के क्या लगता है यह परस्नल होगा है तुना सुरत क्या लगता है मुझे एक तुना खाने बहुत अच्छा लगता है यही जो होता है एक तो उंद्यू, फापरा, बड़ सबसे ज्यादा मुझे अच्छा लगता है यहां का जो माहौल है यहां के जो लोग है वो मुझे बहुत अच्छे लगता है जो मुझे आज तक में नहीं देख्या कहीं है थैंक्यू, we also love you sir, हम सब आपको काफी प्यार करते हैं और हमें भी अच्छा लगता है सूरत और इतना best situation है काफी चीज़ों के लिए, sir अगर यहां से किसे जैसे कि होता है काफी बार fraud के भी होता है जैसे कि जिस तरीके से आपना शेयर किया कि आपको काम कोई धिर्वान नहीं सकता है वो आपका tenant पे डिवेंड होता है लेकिन कूछ ऐसे भी लोग है जो इसका benefit उठा और यह मैंने बताइ आपको सबसे पहले कि ये आपकी मैंनथ ही है जो आपको इस्टेज तक लेकर जाती है पर हम क्या करते हैं कि मैंनथ से डरते हैं शॉट का डूंदे, असी मज़्गे से हमें किसी का सहारा चाहिए और सहारा किसी का डूंडने जाते हो, किसी के कंदे पर आप आप रखते हो, वो आपको पूरा-पूरा कंधा आपका खिंच लेता है, क्यों? क्योंकि आपने उसके पास सहारा मांगा ना, जिंदगी में कभी ही किसी के पास कुछ मागो बन, देने की भावना रखो, जहां और इसका फाइदा उताने के लिए बहुत सारे लोग है गली-गली ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि जो मतलब आज भी अगर आप जाओ तो पता चल जाता है कि ये बंदे को मैं कैसे बाकली में उतार सकता हूं किसी के पास भी मत जाएए आपकी अपनी महनत ही है कहां महनत करनी है यह अभी तो मार्केट बहुत अच्छा हो गया है आपके सवाल आये नहीं उससे पहले में उसका जवाब दे रहा हूं कहां महनत करनी है लोगों को यहीं नहीं पता है कहां महनत करनी है उसके लिए हम सोचत कि आप मुझे मेरे पर बनवाओ मैं आपको क्या करूंगा कि वहां पर नो डाउट होता है ऐसा नहीं है कि उसके भरों से नहीं मत बैठे रहो से कि अपने फोटो्राफ से कुछ लें से कुछ आपने काम की है billestra बहुत सारी ऐसी लिक्स है फेस्ट पर बाहत सारी सन् Takes जहां पर पता चलता है कि अजिश वगेरा ता चलते हैं और अपरे उडिशोंगए- में इसा होता है कभी-कभी पेचान नहीं पाते क्यूंकि नए कदम होता है या फिर इस इंडुस्ट्री की तरफ टो बटक जाते हैं लेकिन बस यह चीज स्वाकरोण तो इमें अगर कुछ काम करूगा तो कर दो अगर सिर्फिद्शी को एक रूपय मलें म geht मुंबई में किसी से को इत देने के बोल सकते हैं आप एक काम करो मुझे अपने अपने प्रोजेक्ट में काम दिला दीजिए उसमें जो भी पैसा होगा मैं उसमें से 50% आपको देंगा तो राजी हो जाएगा इस तरह से काम हो सकता है ठीक है यह राइट वे इसके लिए है क्योंकि आप काम कर रहे हैं जिसके आपकी इंकम हो आप सारी जाननी हो आपके बारे में जनना हो आपके सोचल साइट है जी बहुत सारी सोचल साइट है उसके लिए मैं सबसेर पहले यही बोलोगा कि आप यामिनीजी का कांटेक्ट कर सकते हैं दूसरी बात कि अगर आपको मुझे मेरी पोस्त वेदा सब लाइव देखनी है तो एक तो इनकी खुद की साइट है सुरत.xy.z.com करके हैं उस साइट पे भी जाके आप मुझे चेक कर सकते हो वहाँ पर भी हेतल पुनी वाला नाम से मेरा पुरा बारेटर प्रोफाइन रखा हुआ है दूसरा आप मुझे डारेक्टली कॉंटेक्ट कर सकते हैं फेस्बुक कर से जहां मेरे तीन पेज़े हैं तूली वाला के नाट्स एच एच एटी एल पी यू एनव यू तूली एले जैसा ही नाम आप यूटूब पर डालोगे सारी ऐड्स आप वहां पर देखेंगे आप जाईए वहां पर देखिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए वर सब्सक्राइब नहीं है वह सबसे परह है कि अपनी दोस्त है कर लेकिन क्या है कि मैंने इतना सा चेंज किया मैं वैसे भी नाम चेंज करना है चलो कर लेते एक बार सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कर लेंगे तो काफे फर्क पड़ा है मतलब उसके बाद प्रक्राइब अपना नाम चेंज करते हैं तो उसके पिछों का रिजन होता है सब्सक्राइब करते हैं जानना चाहिए कि आपके होबी क्या जैसे कि आप एक्टिंग करते हो उसके लाब कुई इन चीजों में यू और गो एक्टिंग के लाबा मैं सिमी नचा कर लेना राइक सदो लाइन हमारे लिए मैं शायर तू नहीं मगर आए हसी जब से देखा मैंने तुझे को मुझे को शायरी आ गई करते हैं कुछ लोगों को कुछ परिशानिया होती हैं कई यह जब दोस्ती करना मैं किसी को भी बहुत जल्दी दोस्त बहा लेता हूं यह पता नहीं मेरी अच्छी यह जोगी शायद और एक चीज ऐसे सुरप.xyz के जो माध्यम से हम सब को यह बताना चाहते हैं कि एक आर्टिस्ट जो होता है उनमें कौन-कौन सी कॉलिटी इस ऑल्रीडी होनी चाहिए सिर्फ लें में हाट करने से नहीं होगा वो ओंचज के सामने बैठ comigo किसे बोल पाते को नहीं बोल पाते और बहु करना पड़ेगा तो यह ईक संगीत के बाद आपको रियास करना पड़ता है तब जाके आप संगीत का से सुर लगा पाते हो तो यह एक रियास तो यह सारे सूर आपको समझने पड़ेंगे बड़े अक्तरों को देखिए उनके जैसा करने की कोशिश कीजिए हो सकते है शायद वहां से आपको कुछ रस्ता मिल जाए तो यह बहुत सारी चीजे हैं जो आपको आगे ले जा सकती है पहले तो किसी फिल्म में से आपको जो ड कौन से चीज़ों पर जादा ध्यान देना चीजिए जैसा कि मेरे बता है मैं बार बर यही बोलूँगा कि एक तो अपना माइंड फ्री रखो गुदिशन की जिससे आप डायलोग अच्छे से याद रखाऊ एक ऐसे डायलोग कुछ प्रिपैर कीजिए जो आपको लगता है कि यह मैं प्रिपैर कर सकता हूं मैं इसकी जैसा बोल पाता हो तो एसा डायलोग कीजिए अपने दोस्तों के सामने फ्रेंस के सामने वाइफ जितना ज्यादा दोगे जितने उडिशन दोगे उत्रा ज्यादा खेल पाओगे तरह ज्यादा पॉलिश होगा सारी तरह थेंक्यू सर्थ तेंक्यू एरी मच्छ और हम जो सुरत की वप्रेक गुजिरात के जो है इंग्या के जो पब्ली के आपके फैन से सब यही चाहते कि आ हम लोगों को जितना प्राउड अभी फील हो रहे हैं उससे काफी ज्यादा प्राउड फील और सभी लोगों कि हमारे सुरत की आनबान श्यान जिसे कहा जाता है तो थैंक्स के ना चाहूगा आपको सुरत.xyz के तरफ से जो सुरत बिगेस्ट वेफ पोर्टल है वेफ चैनल है जिसके तुरू आज हम अपने दर्शों के तक यह सारी चीजे पोछा रहे थे उनको करेक्ट वे में लेके जा रहे थे तो सही मैं थैंक्स कहना चाहूगा मैं सुरत.xyz की तरफ से और मैं स्पेशल जिगनेश भी आपको थैंक्स कहना चाहूगा मैं भी आप सब का बहुत मैं बहुत शुक्रिया करना करना चाहता हूँ था जो आप मुझे फेसबूक पर जोइन कर सकते हैं तो अभी आपको जब बी ऐसा कुछ लगे कि मुझे एतन पुलिवां सा डियरेक करना है कुछ मुझे इवेंड करनी है या मैं एंकरिंग करना चाहता हूँ तो यह सारी चीज़ आप करा सकते हैं नो जी निस तुमारे तुमारे पेपर लात नहीं मारों तो ऐसा कुछ भी आपको जरूरत हो तो यामिनिका को टेक्ट कर सकते हैं तेंट यू से तना किम्ती समय तो आपके काफियं आप़ारी है और धैंक के ना चाहिएगे अमसे पूरी तेंग यू वार्ण के वाक छिए थैंक यू मैं। प्रेंट्स से जो आप लोग हमसे आपके अपके आप लोकर आपको